अगस्त 1947 मदरास प्रेसिडेंसी तमिरनाड विशुष्ट लोगों का एक समों अपने जीवन काल की एक एतिहासिक यात्रा की तैयारी कर रहा था उन्हें एक महत्व पूर्ण कार्य संपन्न करने के लिए आमंत्रित किया गया था एक शासक से दूसरे शासक को सक्ता हस्तांतरण की प्रक्रिया को विदी विदान के साथ पूर्ण करने का कार्य सौपा गया था किस दिशा में कूच कर रहे थे ये लोग? दिल्ली भारत अपनी स्वतन्तता के समीप था ब्रिटिश आसन से मुक्ति की बेला थी स्वराज के लिए संगर्ष में हजारों गिरफतार हुए और मारे गए और तशको बाद राष्टर अपनी लक्ष के समीप था वो लक्ष था, स्वाधीन था, स्वतन्तता अबंतिम वाइसरोई लॉड माउंट बैटन को एक मत्वपूर्ण कार्य करना था भारतियों को उनका स्वराज्य सौपने का कार्य परन्तु उनके सामने एक सवाल था स्वराज्य को किस प्रकार सौपा जाए ऐसे में हाथ मिलाने की रस्म शायद ही काम आए तो इस गौरोशाली शन के प्रतीक के रूप में कौन सी रस्म अपनाई जाए उन्होंने पंडित जवाहरलार नहरू के सामने अपना ये सवाल रखा ये एक उचित सवाल था जिसके बारे में विचार विमर्ष की आवशक्ता थी नहरू जी ने ये प्रश्न जाने माने स्वतन्तता सैनानी श्री सी राजगोपालाचारी के सामने रखा जिने राजा जी के नाम से जाना जाता था वे तमिलनाड से थे नेहरु राजाजी की विद्वता और भारतीय परमपराओं और सभ्यताओं पर उनके ज्यान का सम्मान करते थे राजाजी को इसका समाधान भारत के गौर अवशाली अतीत में मिला तमिरनाड के चोड़ा समराज में जो भारत के प्राचीनतम और धीरगकाल तक चलने वाले समराजियों में से एक था एक चोड़ा समराज से दूसरे समराज को सत्ता का हस्तान्तरण नीती परायंता के प्रतीक अर्थात सेंगोल सौप कर किया जाता था भगवान शिव के आशिरवाद का आवाहन करते हुए उस समय के महन्त द्वारा सेंगोल को आशिश प्राप्त होता था क्योंकि चोड़ा शिव के प्रबल भक्त थे उनके द्वारा स्तापित हजारों वर्ष पुराने मंदिरों में आज भी पूजा की जाती है राजा जी ने इसी परंपरा और समारों के आयोजिन की सला दी जिसे नहरू जी ने स्विकार किया राजा जी ने बिना समय गवाए इस समारों के लिए प्रमुख धार्मिक मठ या आश्रम तिर्वा वरदुरई आदिनम से संपर्क किया जिसे पाँच सदियों पहले स्तापित किया गया था और ये तब से चोया भूमी के केंद्र में स्तित है और आज तक कारियरत है ततकालिन मठ प्रमुख भी स्वे गुरू महा सन्निदानम श्री लश्री अंबलवाना देशिक स्वामी ने अपनी अस्वस्तता के बाद भी इस कार्य को स्वीकार किया उन्होंने सेंगोल बनाने का दाईत्वर मदरास के प्रसिद्ध स्वर्नकार वुमडी बंगारु को सौपा सेंगोल के शीर्ष पर नंदी विराजमान थे जो की शक्ती, सत्य और न्याय के प्रतीक है सेंगोल बनाने के समय को याद करते हुए 96 वर्षिय श्री वुमडी एतरा जुलू कहते हैं आधिनम किसी की सिफारिश पर हमारे पास सेंगोल का निर्मान का न्योता लेकर आये थे उन्होंने हमें इसकी चित्र दिखाए यह एक गोल लंबा कार वस्तु थी इसे बिलकुल वैसे ही बनाना था यह एक महत्व पूर्ण स्थान पर जा रहा था इसलिए उच्च गुनवत्ता आवश्यक्ती हमें इसके निर्मान का आधेश मिला यह चांदी से बना था जिस पर सोने की परत थी आधिनम के सानिध्य में इस निर्मान से जुड़कर मैं बहुत ही प्रसन था स्वतंत्रता सब के लिए गौलोगशाली शण था पर आधिनम द्वारा हमें सेंगौल निर्मान का दाईत्व सौंपने से उस शण का महत्व बढ़ गया था परम पावन मट प्रमुखने उपप्रमुख श्री लश्री कुमारस्वामी तंबिरान आधिनम के ओदुवार विशेश गायक मानिक्यम और नादस्वर विद्वान टी एन राजरत्नम पिल्ले को आयोजन संपन्न कराने का दाईत्व सौंपा ये दल एक विशेश विमान से धिल्ली पहुचा 14 अगस्ट 1947 की रात्रिको श्री लश्री कुमारस्वामी तंबिरान ने रीत इनुसार सेंगोल को लौड माउंट पैटन को सुपूर्द किया और लौड माउंट पैटन से उसे पुनह स्विकार किया तत्पश्चात सेंगोल पर पवित्र जल चिड़का गया शोबा यात्रा के रूप में इसे पंडिक जवाहरलाल नेहरू के पास ले जाया गया इस अफसर पर उदुवार ने तमिर संत तिरिज्ञान संबंदर द्वारा रचित कोलर पदिगम से शलोकों का पठन किया महंत ने नेहरूची को पीतांबर पहनाते हुए उन्हें रीतिनुसार सिंगोल सौपा अडियार गलवानिल अरसालवार आनई नमदे अर्थाद ये हमारा आधेश है कि ईश्वर के अन्युआई, राजा, स्वर्ग के समान शासन करेंगे इस वाक्य से शलोक का समापन हुआ इस प्रकार एक हजार वर्ष पूर्व की सब्यता गत प्रथा के अनुसार दक्षिन और उत्तर के असाधारन एकी करन द्वारा राष्ट्र को एक सूत्र में पिलोते हुए शासन का हस्तांतरन हुआ तट पश्चाथ नेरुजी ने श्री राजिंद्र प्रसाद सहीत कई नेताओं की उपस्तिती में सेंगोल को स्वीकार किया आगे चलकर श्री राजिंद्र प्रसाद भारत के प्रथम राष्ट्र पती बने इस एतिहासिग घटना का उलेक वो प्रकाशन राष्ट्रिय और अंतर राष्ट्रिय मीडिया में किया गया 25 अगस्ट 1947 की टाइम पत्रिका ने भी इसे प्रकाशित किया हस्तांतरन की प्रक्रिया के पस्चाथ पंडित जवाहरलाग मेहरू ने 14 अगस्ट 1947 की मद्य राथ्री को अपना विश्व विख्यात भाष्ण राष्ट्र के नाम संबोधित किया कि विख्यात भाष्टτί अपना विख्यात भाष्ट यहार अपना विख्याट्व प्रक्रियाक साथिति जवाभ्स